दोस्तों अगर आप इस वीडियो पर ये सोचकर क्लिक किए हैं Flipkart Axis bank credit card को अप्लाई कैसे करेंगे तो आप सही वीडियो पर आ चुके हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को सिर्फ पाँच मिनट में बताने वाला हूं कि Flipkart Axis bank credit card को आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो अप्लाई करने से पहले मैं आप लोग को बता देता हूं Flipkart Axis bank credit card का क्या क्या बेनिफिट है। इसमें दोस्तों मैं आपको ज़्यादा बकवास नहीं करूँगा, जो जो बेनिफिट है वही मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसका दोस्तों हैप्पी कस्टमर है चार मिलियन, जो कि दोस्तों चार मिलियन लोग इसे यूज भी करते हैं इस credit card को। और इसका दोस्तों बेनिफिट है, जैसे दोस्तों आप इस credit card को अप्लाई कर देते हैं, अप्लाई करने के बाद इसको दो, इसमें दोस्तों आपको welcome benefit मिल जाता है ग्यारह सौ रुपया का। और इसमें दोस्तों आपको पाँच परसेंट का दोस्तों कैशबैक मिलता है। अगर आप Flipkart Axis bank credit card को अगर आप flipkart से किसी भी सामान को बाय करते हैं तो यहाँ पर आपको पाँच परसेंट का कैशबैक बोनस भी मिल जाता है। और यहाँ पर अगर आप फर्स्ट टाइम ट्रांजैक्शन करते हैं तो एक हज़ार का दोस्तों गिफ्ट वाउचर भी आप लोगों को मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसके अलावा दोस्तों Flipkart Axis bank credit card का जो भी पार्टनर है उसमें अगर आप शॉपिंग करते हैं, किसी भी सामान को बाय करते हैं तो यहाँ पर आपको चार परसेंट का कैशबैक मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं स्विगी, केयरफाइड, पीवीआर, यूबर और क्लियर ट्रिप। अगर आप इन कंपनी पर दोस्तों अगर आप शॉपिंग करते हैं, किसी भी सामान को बाय करते हैं तो यहाँ पर आपको फोर परसेंट का कैशबैक मिल जाता है। और इसे दोस्तों कौन कौन अप्लाई कर सकता है, जो दोस्तों सैलरीड परसेंट है और दोस्तों जो सेल्फ एम्प्लॉय है। सैलरीड परसेंट अगर आप पंद्रह हजार से ज़्यादा कमाते हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और सेल्फ एम्प्लॉय अगर आप चाल तीस हजार से ज़्यादा कमाते हैं तो यहाँ से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है। दोस्तों अप्लाई करने का प्रोसेस दो है, जिसमें फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन से आप अप्लाई कर सकते हैं और एक्सिस बैंक के साइड से आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ज़्यादातर लोगों का अप्लाई करने के बाद रिजेक्ट हो जाता है। तो दोस्तों आपका किस कारण से रिजेक्ट होता है, क्योंकि दोस्तों आप फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन से अप्लाई करते हैं इसीलिए दोस्तों आपका अधिकतर रिजेक्ट हो जाता है। आपको दोस्तों एक्सिस बैंक के साइड से अप्लाई करना है, वहां पर दोस्तों आपको हंड्रेड परसेंट अप्रूवल मिलेगा। अगर दोस्तों किसी किसी का यहाँ से भी रिजेक्ट हो चुका है तो मैं जो जो प्रोसेस बताऊंगा इन सभी प्रोसेस को आपको फॉलो करना है, तभी जाकर दोस्तों आपका अप्लाई हो जाएगा और आपका अप्रूवल भी हो जाएगा। तो दोस्तों अप्लाई करने के लिए दोस्तों एक्सिस बैंक के साइट पर आप लोगों को आ जाना है। इस साइट का दोस्तों लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिलेगा, वहां से दोस्तों आप क्लिक करके आप डायरेक्टली इस साइट पर आ जाएं। इस साइट पर आने के बाद यहां पर बोल रहा है कि एग्जिटिंग कस्टमर, अगर दोस्तों आप यहां पर एग्जिटिंग कस्टमर, कस्टमर है तो यहां पर आपको यस करना है, वरना यहां पर आप लोगों को नो कर लेना है। जैसे दोस्तों आप नो के ऊपर क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार का डिटेल्स निकल कर आ जाएगा। सबसे पहले तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है, जो आपका आधार कार्ड से लिंक है वही मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको इंटर करना है। इसके बाद नीचे यहाँ पर पैन कार्ड नंबर इंटर करना है। यहाँ पर दोस्तों आपका पिन कोड नंबर इंटर करना है। यहाँ पर दोस्तों नेट एनुअल इनकम यहाँ पर आपको इंटर करना है। आपका दोस्तों सालाना दोस्तों जितना भी इनकम है यहाँ पर आपको इंटर करना है। कम से कम दोस्तों यहाँ पर आपको तीन लाख इंटर करना है।
इसके बाद दोस्तों नीचे इस कैप्चर कोड को इस बॉक्स पर आपको फिलअप करना है और नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत सारा credit card देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक को ही सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करके नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार का डिटेल्स आ जाएगा। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर आपको इंटर करना है। इस बॉक्स के ऊपर आपको टिक करना है। इस रेफरेंस कोड को आपको कुछ भी दोस्तों छेड़खाड़ नहीं करना है, आपको नीचे सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर ओटीपी डालते हैं, यहाँ पर दोस्तों टर्म एंड कंडीशन आ जाएगा। इसके लिए दोस्तों आपको नीचे आना है, I agree का ऑप्शन मिलेगा, I agree के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार का डिटेल्स आ जाएगा। इस डिटेल्स को आपको दोस्तों यहाँ पर इंटर करना है। जैसे कि दोस्तों आपके पैन कार्ड में जो भी नाम है यहाँ पर आपका नाम इंटर करना है, फुल नेम इंटर करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है। आपके पैन कार्ड में जो भी डेट ऑफ बर्थ है डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है। टाइटल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप मिस्टर मिसेज जो भी है यहाँ पर दोस्तों आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों जेंडर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा जैसे दोस्तों यहाँ पर आप सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर बोल रहा है कि दोस्तों आप जो भी credit card लेना चाहते हैं इस credit card का नाम क्या रखना चाहते हैं, मतलब credit card में अपना क्या नाम देना चाहते हैं, यहाँ पर आपको अपना नाम को फिलअप करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर मदर्स नेम फिलअप करना है, नीचे यहाँ पर अपना फादर्स नेम को फिलअप करना है। यहाँ पर दोस्तों मैरिड स्टेटस आपको सिलेक्ट करना है, आप सिंगल है तो सिंगल सिलेक्ट करें, मैरिड है तो मैरिड सिलेक्ट करें। नीचे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों एड्रेस डिटेल्स आ चुका है, जो कि दोस्तों इसे आप लोगों को ध्यान से देखना है। रिसेंट एड्रेस और ऑफिस एड्रेस, यहाँ पर आपको दो एड्रेस फिलअप करना है। तो यहाँ पर आपको रिसेंट एड्रेस के ऊपर क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको एड्रेस लाइन वन, यहाँ पर एड्रेस लाइन टू, यहाँ पर एड्रेस लाइन थ्री यहाँ पर आपको फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर अपना पिन कोड इंटर करना है, यहाँ पर अपना स्टेट सिलेक्ट करना है, सिटी सिलेक्ट करना है और अपडेट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप अपडेट के ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पर दोस्तों आपका रिसेंट एड्रेस आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ऑफिस एड्रेस, अगर दोस्तों आपका ऑफिस एड्रेस और रिसेंट एड्रेस सेम है तो दोस्तों यहाँ पर आपको उसी एड्रेस को सेम सेम फिलअप कर देना है। अगर दोस्तों आपका अलग एड्रेस है तो यहाँ पर आपको अलग इंटर करना है और नीचे यहाँ पर आपको अपग्रेड के ऊपर क्लिक करना है, अपडेट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एड्रेस को फिलअप कर लेते हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं रिसेंट और यहाँ पर ऑफिस, जो कि दोस्तों आप credit card कहाँ पर मंगाना चाहते हैं, ऑफिस एड्रेस में मंगाना चाहते हैं या दोस्तों अपने घर में मंगाना चाहते हैं, यहाँ पर दोस्तों आपको रिसेंट को सिलेक्ट कर लेना है या दोस्तों आप ऑफिस को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर अपना एक ईमेल आईडी इंटर करना है और नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है, जो कि दोस्तों मैं डिटेल्स को इंटर करके नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लेता हूं। जैसे आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पर दोस्तों कुछ इस प्रकार का डिटेल्स आ जाएगा। यहाँ पर आपको वर्क डिटेल्स इंटर करना है, जिसमें यहाँ पर बोल रहा है कि आप सेल्फ एम्प्लॉय है या दोस्तों सैलरीड है, तो यहाँ पर आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट करना है। अगर आप सैलरीड पर्सन है तो दोस्तों यहाँ पर आपको सैलरीड पर्सन का पूरा डिटेल्स इंटर करना है।
जैसे कि यहाँ पर आपको एनुअल इनकम एंटर करना है। यहाँ पर दोस्तों एम्प्लॉयमेंट टाइप के ऊपर क्लिक करना है। आप कौन सा एम्प्लॉयमेंट करते हैं, मतलब आप प्राइवेट सेक्टर में करते हैं या दोस्तों गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं, यहाँ पर आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दोस्तों एक कोड मिलेगा, इस कोड को आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। नीचे यहाँ पर आपको सिलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सैलरी को सिलेक्ट कर लेना है। नीचे यहाँ पर इंडस्ट्री के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप कौन सा सेक्टर में काम करते हैं, यहाँ पर आप बैंकिंग सेक्टर में, यहाँ पर दोस्तों आप जी भी, जिस भी सेक्टर में काम करते हैं यहाँ पर आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर आप लोगों को आना है। यहाँ पर दोस्तों कंपनी का नाम इंटर करना है, कौन सा कंपनी पर काम करते हैं। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर बोल रहा है कि आप कंपनी पर कितना दिन से काम कर रहे हैं और यहाँ पर बोल रहा है कि आपका कितना एक्सपीरियंस है, कितना साल का, यहाँ पर आपको इंटर करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। अगर दोस्तों आप सेल्फ एम्प्लॉय को सिलेक्ट करते हैं तो सेल्फ एम्प्लॉय में यहाँ पर आपका एनुअल इनकम आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। आपका दोस्तों बिजनेस का टाइप सिलेक्ट करना है। जैसे कि दोस्तों मेरा यहाँ पर बिजनेस इनकम को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपका बिजनेस का नेचर पूछा जाएगा, बिजनेस आपका कौन सा नेचर में है, यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर कंपनी का नाम, मतलब आपका बिजनेस का नाम इंटर करना है। यहाँ पर बोल रहा है कि ओनरशिप टाइप बिजनेस कौन सा ओनरशिप टाइप है, यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बिजनेस का जो भी मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको एंटर करना है और सबमिट के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर सैलरीड परसेंट को ही सिलेक्ट करूंगा और सैलरीड परसेंट का पूरा डिटेल्स एंटर करके सबमिट के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। सबमिट करते ही आपको यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। इस नंबर से आप दोस्तों ट्रैक भी कर सकते हैं। इस नंबर से आप ट्रैक कर सकते हैं कि आपका अप्रूवल हुआ है या नहीं हुआ है। तो दोस्तों आपको चार से पाँच घंटा वेट करना है। चार से पाँच घंटा वेट करने के बाद आपका दोस्तों अप्रूवल हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका अप्रूवल का मैसेज आ जाएगा। अगर दोस्तों आपका रिजेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पर आपको रिजेक्ट दिखाया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपका अप्रूवल हो जाता है तो अप्रूवल होने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, अप्रूवल होने के बाद दोस्तों आपका वीडियो kyc किया जाएगा। इसमें दोस्तों Flipkart Axis Bank credit card का एक एजेंट जुड़ जाएगा और आपका वीडियो कॉल kyc किया जाएगा, जिसमें दोस्तों वीडियो कॉल किया जाएगा। उसमें दोस्तों पूछा जाएगा कि दोस्तों आपका पैन कार्ड क्या है, आपको पैन कार्ड को कुछ इस प्रकार से दिखाना है, आपको सिग्नेचर करके वहां पर आपको लाइव दिखाना है, तभी जाकर दोस्तों आपका वीडियो कॉल kyc कंप्लीट हो जाएगा और आपका दोस्तों credit card apply हो जाएगा। जैसे ही दोस्तों आपका credit card apply हो जाता है, चार से पाँच दिन आपको वेट करना है, आपको दोस्तों पोस्ट ऑफिस के द्वारा आपको दोस्तों credit card मिल जाएगा, आपके घर में रिसीव हो जाएगा। जो कि दोस्तों कुछ इस प्रकार से Flipkart Axis Bank credit card को आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी लोगों को पसंद है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों आपको नीचे बताना है कि आपका credit card apply हो चुका है, आपको दोस्तों मिल चुका है या नहीं मिला है, नीचे कमेंट बॉक्स पर आपको बताना है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।